आपका बहुत बहुत श्वागत है एंड आपको पता है जैसा कि यूपी टेट के जो फार्म है वो भरे जा रहे हैं रेस्ट्रेशन जो है वो स्टार्ट हो गया है तो हमने वीडियो बना के आपको बताया भी था लेकिन आपके बहुत सारे जो कमेंट्स और मैसेज जो है वो इन चीजों को लेकर के है कि जिन लोगों ने नाया से डिलेट किया है क्या वो लोग यह फॉर्म भर सकते हैं या नहीं भर सकते हैं देखिया लेडी मैंने एक वीडियो बनाया था आपको बताया था कि आप लोग वैलिड है या नहीं है जिन लोगों ने यह नाया से है या नहीं है ठік है तो देखी यहाँ पे चली इस बात को clear करते हैं और आपको हम बताते हैं कि आप लोग valid हैं फॉर्म भर सकते हैं नहीं भर सकते हैं लेकिन उसके पहले दिया आपने चैनल रोल रहा है चाहे वह बिहार ओ यूपी भी शुरू हो गया है की यूपी टेटब होने वाले हैं और जो गवन्मेंट है वह जो तो मेंợion सुझे जो एक स्वालीमानी्स वै उसमें सीधें नहीं का है कि नहीं स्वालीमानने या Пैस Ça जो eligibility है वो रख दिये कि जिन लोगों ने NCTE के माध्यम से ठीक है ना या फिर दो साल का course किया है NCTE के माध्यम से या फिर other institute से भी किया है तो दो साल का course किया हूँ वो eligible है यहाँ पर page फस रहा है कि जो जिन लोगों ने नायस से delete किया है हलान कीज़े दो साल का course कहा जा रहा है मैं इसको भी तुला सापको समझा देती हूँ मेरे पास काल हुई आया था देखे आपका जो यह course है वो दो साल का ही है सिर्फ और इस में से 6 मन्द का जो intersive होता है वो course अटा दिया गया है देखे इंटरसिप course होता है इसके बाद हम से आपको पता है कि जवाब बाद बाद करते हैं तो इस में जो जो लोग student होते हैं जो करते हैं वो अधर स्कूल में जाके कुछ मंत के लिए पढ़ाते हैं यानि एक तरह से उनको ट्रेनिंग दी जाती है पढ़ाने का लेकिन जो लोग नायस से डिलेट कर रहे हैं वो आलडेडी टीचर है क्योंकि जो लोग अधर जो अधर जो लोग course करते हैं इसको तो टीचर नहीं होते हैं वो करते हैं इसलिए उनको ट्रेनिंग दी जाती है लेकिन जिन लोगों ने नायस से डिलेट किया वो आलडेडी टीचर है इसलिए गवर्मेंट ने उनको यह course नहीं कराया कि वाल लेडीज में ट्रेंड है वो पढ़ा रहे है तो उनको इस चीज की जहुरत नहीं है इसलिए व कोर्स का जो डूरेशन थी वो दो महीने कम कर दी गई अब यहां पर एक रूल होता है कि एक जो है वो किसी भी एक्जाम के लिए एलिजविल्टी दो साल की रखती है कोई भी टेट एक्जाम हो उसमें दो साल का कोर्स होना कमपलसरी होता है या फिर एक साल का जो इस पेसल औहाँ मेरे नौलज में अभी तक जो है किनसीटी ने अभी तक मानता नहीं दी रहा रहा है और रशकरी नरेन्श मोदी तक भी पीम जो हमारे हैं उनके वहां तक भी जा चुकी है और उन्होंने जो है जवाब मागा है क्योंकि सीधी सी बात है बारा से पंद्रा लाग के लवग जो टीचर है उनको ट्रेंड किया गया है तो किस बेस पे किया गया फिर उनकी डिगरी को ही मानता नहीं दी जाएगी फिर उनकी जो लोग प्राइमरी लेवल में 12 बेस पे डिलेड नहीं है 12 बेस पे डिलेड नहीं मागा गया है यह बात आप अगर यूपी आटेट का जो निकला है नोटिफिकेशन उसमें आप देखेएगा इलिजबिल्टी में उसमें बीलेड मागा है बीलेड ठीक हां 12 के बाद जो बेस इलिजबिल्स को निकला है जैरा है डिलेड देखेएम इलिजबिल्टी में अभी आप वेट करिए और जहां तक है इसकी जो लास्ट डेट रखी गई अभी 27 या 22 वी नॉम्बर है उसके आगे भी डेट जाएगी मौका आपको दिया जाएगा और आप संघर्ष कर रहे हैं तो संघर्ष करिए क्योंकि संघर्ष के आगे ही जीत होती है आप संघर्ष कर अग्रेशन कंप्लीट था तो वो लोग इसके एलिजबल हो सकते हैं लेकिन यहां पे एंसीटी ने अभी आपको मानता नहीं दिये और जिस दिर एंसीटी जिलेट को मानता दे देगी उस दिन आप एलिजबल हो जाएंगे तो किसी के कहने पे अभी आप बिलकुन फार्म मत बरिये कि कोई वे अप्रभारी है कोई ऐसी ऐसा कोई व्यक्ति है जिसका जुड़ा हुआ कोई तार है उपर से और उसने आपको बता दिया है और आप फार्म बने बैट गए तो आपके पैसे जो हो बरबाद हो जाएंगे अभी आप बेट कर लिजए अभी स्टार्टिंग